Conor McGregor UFC के सबसे बड़े स्टार हैं। डेना वाइट जो कि यूएफसी प्रेसिडेंट है, उन्होंने काफ़ी बार कॉनर की कई टाइम पे मदद की है, चाहे वो पर्सनल इश्यूज़ हों, चाहे वो प्रोफेशनल इश्यूज़ हों। लेकिन अब जो नए खुलासे हो रहे हैं, डेना वाइट ने परसों एक इंटरव्यू में कहा कि अब से कुछ हफ्ते पहले तक, जब तक कॉनर ने वो अपने ट्वीट लीक नहीं किए थे जिसमें उनकी पर्सनल चैट्स हैं डेना वाइट के साथ, तब तक वो कोशिश कर रहे थे कि एक अल्टीमेट फाइटर का सीज़न स्टार्ट होगा जिसमें एक टीम के कोच होंगे कॉनर और एक तरफ कोच होंगे खबीब। अगर आप लोगों को पता नहीं है कि क्या है the ultimate fighter, तो अल्टीमेट फाइटर यूएफसी का एक रियलिटी शो है जिसमें बिग बॉस की तरह दो टीमें और उनके कोचेस एक घर के अंदर बंद रहते हैं और फिर उनके टीम के आपस में मैचेस होते हैं हर रोज़। ये शायद ये तीस चालीस दिन का ये पूरा वो होता है, शो होता है और हर रोज़ उनकी टीम के आपस में मैचेस होते हैं और अल्टीमेट उनमें से एक चैम्पियन होता है। अगर आप दोनों की हिस्ट्री देखें, खबीब की और कॉनर की, जब भी वो एक दूसरे के आसपास आए हैं, जब से उनकी ये स्टार्ट हुई है राइवलरी, ये मस्ट टीवी वॉच हुआ है, ये मस्ट टीवी बना है, क्योंकि वो दोनों उनके बीच में आपस में जो ये दुश्मनी है, जो ये रंजिश है, जो ये नफ़रत है, वो इतनी ज़्यादा है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो दोनों एक दूसरे के इतने पास हों और कुछ बड़ा ना हो। जब सबसे पहले जब ये स्टार्ट हुई थी राइवलरी, तो कॉनर ने उनके बस के ऊपर अटैक किया था। दूसरी बार जब भी मिले थे तो ये मिले थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसकी फ़ोटो आप देख रहे हैं। और तीसरी बार जब उनकी आपस में फ़ाइट हुई थी। अगर ये प्लान आगे चलता, अगर कॉनर और डेना सेम पेज पे होते, अगर कॉनर ने वो उनके मैसेज लीक नहीं किए होते, तो शायद हम देखते कि अगले कुछ महीने में खबीब और कॉनर एक घर के अंदर बंद होते एक महीने के लिए। मतलब ये कहना बहुत मुश्किल है कि जो जो बात चल रही थी उनके कोचेस बनने की कितने आगे तक पहुंच गई थी, लेकिन अगर डेना उसको अब बता रहे हैं तो डेफिनेटली इसमें कुछ सच्चाई है। अब जो कि कंडीशन चल रही है वो ये है कि डेना वाइट ने कॉनर को और डस्टिन को फाइट ऑफ़र की है। आपको याद होगा क्या कि कुछ दिनों पहले डस्टिन और और कॉनर आप आपस में बात कर रहे थे एक चैरिटी फाइट लड़ने के लिए, और जो भी उससे पैसा आता वो उसको अच्छे काम के लिए you know दान दे देते। अब ऑफिशियली कॉनर को और डस्टिन को डेना वाइट ने फाइट्स ऑफ़र की है। आ, कल शाम तक ना ही डस्टिन ने ना ही कॉनर ने फाइट एक्सेप्ट की है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कि क्या होता है।
इस इस पूरे नोकझोंक के अंदर। अगर ये फाइट होती है, अगर कॉनर और डस्टिन फाइट करते हैं, तो जो सबसे बड़ा लूज़र होगा इनमें से वो होंगे टोनी फर्गसन। टोनी फर्गसन की फ़ाइट होने वाली थी डस्टिन पोरिये के साथ, लेकिन क्योंकि डस्टिन पोरिये को एक हाई फीस चाहिए थी, उनकी जो डिमांड थी वो नहीं मिल पा रही थी, तो वो मैच कैंसिल हो गया। अगर अब डस्टिन हाँ करते हैं इस मैच के लिए और उनको जो भी फीस चाहिए वो मिल जाती है, तो कॉनर और डस्टिन लड़ेंगे, लेकिन टोनी फर्गसन बेचारे फिर से अकेले रह जाएंगे। टॉन टोनी, कॉनर, डस्टिन, इन तीनों में से कोई भी मैचेस हो किसी भी कॉम्बिनेशन में, चाहे कॉनर वर्सेस डस्टिन हो, चाहे डस्टिन वर्सेस टोनी हो, चाहे कॉनर वर्सेस टोनी हो, सारे ही मैचेस बहुत ही मस्ट वॉच हैं। तो मैं इतना हैरान नहीं हुआ कि ऐसा हो रहा है, क्योंकि अगर आप देखें पूरी डिवीज़न में ये टॉप थ्री फोर लोग हैं। ऑब्वियसली खबीब अब लड़ लड़ेंगे डस्टिन गेची से दो तीन हफ्ते बाद, और उससे पहले उसके नीचे देखें तो आप कॉनर, डस्टिन और टोनी, तो इनके बीच में कोई भी मैच हो वो हमेशा मस्ट भी वॉच होगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हालांकि अब तक किसी ने फाइट एक्सेप्ट नहीं की है, तो मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा डिले हो सकता है। मुझे लगता है कि अगर ये फाइट, क्योंकि वर्बली डस्टिन ने इसके लिए हाँ कर दी है, लेकिन अब तक कॉनर ने हाँ नहीं की है, तो ऑब्वियसली अभी बातचीत चल रही है पैसों के बारे में, डेट्स के बारे में। अगर हम बहुत लकी हुए तो हम देखेंगे कि ये फाइट हो सकती है इस साल के एंड तक, अगर आप बहुत लकी हुए, नहीं तो फिर हम देखेंगे कि ये अगले साल जनवरी में या फरवरी में फाइट होगी। आ, लेकिन इन इनमें सब में से सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये लड़ाई चल रही है कॉनर की और डेना की, इसमें सबसे बड़ा लूज़र कौन है? आई थिंक दोनों ही साइड से दोनों ही अल्फ़ा मेल हैं। डेना अपनी बात से पीछे नहीं हटते, कॉनर अपनी बात से पीछे नहीं हटते, लेकिन आई थिंक इस पूरे चक्कर में, इस पूरे सिचुएशन में सबसे बड़े लूज़र बनेंगे टोनी फर्गसन।